हालो एवरीवन मैं हूँ डॉक्टर सिंदु गुपता हॉलिस्टिक हिलिंग कोच मोबाइल नियुमलोजी की शंखला में आज हम बात करते हैं कि हमारे को अपने किंग नंबर और क्वींग नंबर के हिसाब से हमारे को अपना मोबाइल नंबर कहां चार्ज करना चाहिए ताकि हमारे को अपने मोबाइल से हमारा जो भी प्रोफेशन है या जो भी हमारा एम है उसके हमें अच्छे रिजल्स मिलें और मैं जरूर चाहूंगी कि आप लोग इसको कुछ दिन करने के बाद अपना फीड़बेक जरूर शेयर करें जैसा कि हम सब जानते हैं जिस दिन हमने जनम लिया उस तारिफ को वो हमारा कहलाता है किंग नंबर और हम पूरा जिस दिन जनम लिया मन्थ एन येर उसको टोटल कर देते हैं तो वो हमारा कहलाता है क्वीन नंबर तो आशाकरतियों सबको अपना king and queen number निकालना आता होगा और आही गया होगा नहीं तो आप पिछली वीडियो देख सकते हैं जिसमें आपको बताया गया है कि कैसे आप अपना king and queen number निकाल सकते हैं फिर भी कोई दिक्कत है तो आप मैसेज करें तो आपको ज़रूर आपका king और queen आप सही निकाल पा रहे हैं या नहीं उसका मैं आपको ज़रूर जवाब दोगी तो जिन भी लोगों का king number या queen number 1 है उन लोगों को अपना जो mobile phone है वो north में चार्ज जिन के लिए लगाना चाहिए जिन लोगों का number 2 king या queen है उनको south west में जिनका king queen 3 east में number 4 south east में, number 5 south west में, number 6 north west में, number 7 west में, number 8 north east में और number 9 south में यह directions हैं आपके king and queen number के हिसाब से लेकिन हमारे को charging के टाइम यह ध्यान रखना है यदि आपका anti number suppose आपका 1 and 8, king है 1 और queen है आपका 8 तो आपको जो अपना phone है वो आप इसकी जो 1 and 8 के friendly numbers हैं उस direction को निकाल के वहाँ पे आप चार्ज करें अगली आने वाली वीडियो में मैं आपको अपना friendly number निकालना वो भी आपको बताऊंगी कि आप अपना friendly number कैसे देख सकते हैं otherwise main main तो आप इनके हिसाब से जैसे पीछे मेरी वीडियो बनी होई है कि आपके कौन-कौन से number anti होते है 1 8 anti होता है 2 8 anti होता है 3 6 anti होते है 4 8 anti होते है तो इस प्रकास से anti numbers यदि आ रहे हैं तो anti numbers में आपको यह ध्यान रखना है कि जो anti directions है उसके अंदर आपको पना phone charging पर नहीं लगाना है कई जगे आपको यह मिलेगा कि आपका king कुछ है और queen कुछ है और anti है तो उसमें आपको friendly number देखना पड़ेगा कि आपका friendly number कौन सा है उसी पर आप अपना phone charging के लिए लगा सकते हैं और आशे करते हैं यह आपको जानकारी अच्छी लगी होगी यदि आपको पसंद आ रही है तो इसको जानकारी को आप share करें लाइक करें और हमारे जो holistic healing channel का जो हमारा channel है उसको subscribe करें और notification bell notification पर जरूर क्लिक करें ताकि नई जो भी वीडियो आएगी आपको information मिलती इसी के साथ आप सभी का बहुत-बहुत धनिवात थैंक यू